अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। तो आज हम बहुत ज़बरदस्त सी हेल्दी वाली एकदम एनर्जेटिक स्मूथी बनाकर तैयार करेंगे। इस स्मूथी को हम बच्चों और बड़ों दोनों ही को सर्व कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी और इजी वे में हम बनाकर तैयार करेंगे। चंद फ्रूट्स और चंद वेजिटेबल्स को ऐड करके हम हेल्दी वे में ये स्मूथी बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। स्मूथी बनाने के लिए मैंने दो एप्पल और तीन बनाना ले लिए हैं, जिसको हम फाइव मेंबर्स को सर्व कर सकते हैं। फाइव ग्लासेस स्मूथी बनेगी हमारी। अब हम इसको फ्रूट्स को छील लेंगे और छोटे छोटे से टुकड़ों में कट कर लेंगे। देखिए, हमने बनाना को भी छोटे छोटे शेप में कट कर लिया है और हमने एप्पल को भी छोटे छोटे शेप में कट कर लिया है अच्छी तरह से छीलकर। एप्पल और बनाने की जगह अगर आप दूसरे फ्रूट्स भी यूज़ करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हम इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करने वाले हैं। दो से तीन चम्मच के करीब हम काजू ऐड करेंगे और दो से तीन चम्मच के करीब हम इसमें बादाम ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी ऐड करेंगे। एक ग्लास भर के दूध ले लेंगे हम इसमें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम काजू और बादाम को अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। एक ब्लेंडिंग जार में ऐड कर देंगे। सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट्स को पाउडर फॉर्म में ले लेंगे। काजू और बादाम को एक साथ ही ब्लेंड कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो बादाम को रात में भिगोकर सुबह में इसका छिलका निकाल कर भी ऐड कर सकते हैं, वरना ऐसे भी चलेगा। तो चलिए हमने ड्राई फ्रूट्स को अच्छी तरह से पाउडर फॉर्म में ले लिया है। देखिए इस तरह से हमारे ड्राई फ्रूट्स का पाउडर बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम फ्रूट्स को भी अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। इसको हमने एक ब्लेंडिंग जार में ऐड कर दिया है। अब हम उसको भी अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। तो लीजिए अब हमारे ड्राई फ्रूट्स और हमारे फ्रूट्स दोनों ही रेडी हो चुके हैं। अब हम इन दोनों को कंबाइन करेंगे। देखिए हमने फ्रूट्स को जो अच्छी तरह से ब्लेंडिंग जार में अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है, ये अच्छा से स्मूथी फॉर्म में आ चुका है। अब हम इसमें क्या करेंगे, जो हमने ड्राई फ्रूट्स पाउडर बनाकर रेडी कर लिया था वो ऐड कर देंगे। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी ऐड करेंगे। मैंने दो बड़े चम्मच चीनी का यूज़ किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब हम इसमें एक ग्लास भर के दूध ऐड कर देंगे।
अब हम इसमें एक ग्लास पानी ऐड कर देंगे।
अच्छी तरह से इसको ग्राइंड कर लेंगे हम। तो लीजिए हमारी स्मूथी बनकर रेडी हो चुकी है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। चूँकि मैंने विंटर सीज़न के हिसाब से स्मूथी प्रिपेयर की है, इस वजह से मैंने ठंडा दूध भी ऐड नहीं किया है। नॉर्मल दूध की जगह आप अगर समर सीज़न में अगर इसको बना रहे हैं तो ठंडा दूध ऐड कर सकते हैं और आइस क्यूब्स भी ऐड कर सकते हैं। मैंने आइस क्यूब्स भी नहीं ऐड किए हैं विंटर सीज़न के लिए। तो चलिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए हमने ग्लासेस में ऐड कर दिया है हमारी स्मूथी। अगर आप बड़े लोगों के लिए अगर स्मूथी बनाकर तैयार कर रहे हैं तो चीनी को हल्का सा कम कर सकते हैं, वरना ना डालें भी तो चलेगा, क्योंकि हमने इसमें बनाना ऐड किया है। बनाने का टेस्ट मीठा होता है, इस वजह से सिर्फ बनाने से भी आप इसको रेडी कर सकते हैं। और इसमें हल्के से किशमिश को कट करके भी डाल सकते हैं, जिससे भी इसका टेस्ट बहुत इन्हेंस होगा।
आई होप कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक ज़रूर दें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगली ज़बरदस्ती रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।